All welcome to my channel. आज हम एक शॉर्ट एंड क्विक रीडिंग करने जा रहे हैं रिगार्डिंग aquarius. अगर सन मून और राइजिंग की पोजीशन आपकी aquarius यानी कि kumbh Rashi है तो ये रीडिंग आपके लिए है। एक जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग बिल्कुल नहीं है, इसलिए सीधा पे ध्यान ना देते हुए ध्यान किस पे, एनर्जीज पे। और ये एक कलेक्टिव रीडिंग है, आपकी पर्सनल नहीं है, तो हो सकता है एनर्जीज आप लोगों के साथ मैच करें, हो सकता है ना करें। अगर मैच करती हैं तो क्लेम करें, अदरवाइज लीव इट। इसमें हम चेक करेंगे कि ट्वेंटियथ ऑफ february से लेके ट्वेंटी एट्थ ऑफ february तक का जो आपका टाइम पीरियड है ऑफ 2023 वो कैसा जाने वाला है Kumbh. So please angels and universe guide me for Aquarius Kumbh Rashi from 20th to 28th of February 2023. Now let's see what Tarot has for you. Ace of Cups. ये कार्ड्स मैंने आपके पहले ही काफ़ी शफल एंड मेडिटेट करके रखे हुए हैं। So let's see. Two of Pentacles, the Sun. आपका चैलेंज है टेन ऑफ वॉन्ड्स एंड आपका बॉटम ऑफ द डेक है the World, surrounded by Four of Swords, the Devil. Okay, तो मैं देख सकती हूँ आ वेरी नाइस रीड। पहले तो मैं आपको ये बता दूँ, आप जिस भी पार्टनर से डील कर रहे हो ना, मुझे आप लोगों के लिए वन नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंस रखता हुआ नज़र आ रहा है। Somehow one number is very important for you. आ, या तो आपका बर्थ डेट हो सकता है, या बर्थ नंबर, डेस्टिनी नंबर, या फिर आपके पार्टनर का। तो अगर आप ये हैं तो आप लोग थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें। एंड सारे ही साइंस यहाँ पे मौजूद हैं। एंड कैप्रिकॉन मुझे थोड़ा ज़्यादा मिल रही है, तो अगर आपके पार्टनर या आपके चार्ट में कैप्रिकॉन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आप लोग भी थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें। मैं देख सकती हूँ कि पास्ट में कोई लव ऑफर डेफिनेटली आपके पास आया है नियर पास्ट में। अब हर कोई अपनी लाइफ के अलग अलग पड़ाव पर है, तो अब ये आप अपने हिसाब से रेजोनेट करो। कोई डेफिनेटली एक लव ऑफर आता हुआ मैंने देखा है, कोई एक न्यू अपॉर्चुनिटी लव के पर्सपेक्टिव में मुझे दिखाई दे रही है। एंड uh, इस हफ्ते में आप उसी को लेके थोड़े कंफ्यूज हो, थोड़े डायलमा में हो। अब ये टू प्लेसेस हो सकती हैं, टू पर्सनस हो सकते हैं, या कोई भी दो चीज़ हो सकती है, अलग अलग सिचुएशंस पे डिपेंड करता है। एज ए कलेक्टिव रीडिंग है तो बेसिकली आप डिसीजन मेकिंग नहीं कर पाओगे, कंफ्यूज रहोगे कि which path to walk on, which person to choose, which place to choose, which thing to choose. And आपको क्या करना है, बेसिकली दो चीज़ों के बीच में लटकते हुए नज़र आ रहे हो, बीच मझधार में फंसे हुए हो एंड तय नहीं कर पा रहे हो कि किस डगर जाना है, कौन सी राह पे चलना है। एज आपका चैलेंज है ना वॉन्ड्स है, तो मैं देख सकती हूँ कि पास्ट का कोई हर्ट, पेन एंड वाउंड है, डेफिनेटली है, जिसको आपको ओवरकम करना है। एंड इसी वजह से आप मुझे डायलमा में भी नज़र आ रहे हो कि आपको उसको जो है सेकंड चांस देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। एंड uh, अपने जो है एनर्जीज पे आपको बेसिकली ओवरकम करना है, जो भी नेगेटिव ट्रॉमा है उन पर आपको ओवरकम करना है, आपको विजय हासिल करनी है। ये आपका चैलेंज है। पास्ट की कुछ भी जो डीड्स हैं, मिसहैपन्स हैं, उन्हें फॉरगिव एंड let go करना है। ये आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे? एंड मैं देख सकती हूँ आप बहुत ब्यूटीफुली कर पाओगे, बिकॉज आपका बॉटम ऑफ द डेक है the world surround with four of swords and the devil. जो भी आपके पास नेगेटिव एनर्जी है या कुछ भी आप जिस चीज़ को लेके कंफ्यूज हो, डिसीजन मेकिंग नहीं कर पा रहे हो, जो ट्रॉमा एंड पेन है, आप मुझे उसका द एंड करते हुए नज़र आ रहे हो, एक पेनफुल साइकिल का एंड करते हुए नज़र आ रहे हो। एंड फ्यूचर एनर्जी आपकी मुझे द सन की मिली है, which is one of the happiest card of the deck. तो फॉर श्योर मैं आपको एक स्टेबिलिटी, सक्सेस, हैप्पीनेस के पर्सपेक्टिव में आगे बढ़ते हुए देख पा रही हूँ। बस आपको जो है अपने चैलेंज को जीतने नहीं देना है, जो आप मुझे ओवरकम करते हो बहुत अच्छे से नज़र आ रहे हो। तो कोई भी जो लव ऑफर आपके पास आया है ना aquarius, उसको डेफिनेटली एक चांस दो एंड उसके साथ ग्रो करने का सोचो, आगे बढ़ने का सोचो, because ही और she is the one for you. अब अगर आप ये जॉब के पर्सपेक्टिव में देख रहे हो या करियर के पर्सपेक्टिव में देख रहे हो, फैमिली के पर्सपेक्टिव में देख रहे हो, तो भी मेरा जवाब यही रहेगा कि ये अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, गो फॉर इट। ये आपको लाइफ में आगे जाके फ्रूटफुल रिजल्ट ही देने वाली है। That's a clear cut announcement from the universe. आपकी मूनोलॉजी कह रही है see the bigger picture, it's time to take action. बड़ी पिक्चर देखो। अभी आप माइट भी थोड़े डायलमा में हो कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, कभी पास्ट जो है रिपीट तो नहीं होगा, मैं इसे फॉरगिव करके कोई गलती तो नहीं कर रहा हूँ, इसे सेकंड चांस देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। आपको यूनिवर्स बोल रहा है कि अपना माइंड पहले तो क्लियर करो, है ना। सी हमारा बॉटम ऑफ द डेक है communication is key and clear your mind. अपना जो है माइंड जो है क्लियर करो। एंड आप जिस भी पर्सन से डील कर रहे हो वो मुझे कैप्रिकॉन के साथ साथ जेमिनाई राशि के भी बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, या आपके चार्ट में जेमिनाई बहुत स्ट्रॉन्ग हो सकता है। तो आपको यूनिवर्स बोल रहा है कि बड़ी पिक्चर देखो, एक्शन लेने का टाइम है, ये टाइम मत जाने देना। अपना माइंड जो है क्लियर करो, अपने सारे ब्लॉकेजेस क्लियर करो एंड कम्युनिकेट करो। कम्युनिकेशन से ही जो ब्लॉकेजेस हैं आपके वो सारे रिमूव होंगे एंड आपको एक क्लियरिटी मिलेगी। इफ़ यू वांट क्लियरिटी, अगर आप एक कंक्लूजन पे पहुंचना चाहते हो, इस कंफ्यूजन से बाहर निकलना चाहते हो, तो definitely communication is the way to success for you Aquarius. Make the effort. See, great love is worth taking the steps you are guided to take. And आपका बॉटम ऑफ द डेक है honeymoon. Enjoy the bliss of a holiday time together with forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moment. मुझे कुछ और कहने की ज़रूरत है क्या?
आपके एंजल्स आपको बोल रहे हैं कि थोड़ा सा एफर्ट डालो, है ना, जो रास्ता आपको दिखाया जा रहा है उस पे चलो, कोई इफ एंड बट मत करो, सेकंड थॉट मत दो। आपका हनीमून टाइम बहुत नियर है। जैसे मैंने बोला ना, stability, happiness is coming your way. बस आपको फॉरगिव करना है, बट फॉरगेट करने को यूनिवर्स नहीं बोल रहा है। फॉरगिव करो एंड उससे लर्न करो, क्योंकि जैसे ही आप अपने पास्ट को रिलीज करोगे और उससे सीखोगे कि आपको क्या दोबारा नहीं करना है इन फ्यूचर, आप अपने आप को हील्ड करोगे एंड अपने पास्ट के एक्सपीरियंस से ये सीखो कि अपना प्रेजेंट कैसे ब्यूटीफुल बनाना है, प्रेजेंट में क्या मिस्टेक दोबारा नहीं करनी है। Nurture the love, love is definitely made for you and is waiting for you in the near future, Aquarius. So that's all I have for you. Hope this reading helps. Jai Shiv Shakti.